इसको विड्रॉ किया।
सर, जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में जाहिर सी बात है कि DIPAM का भी कंसल्टेशन होता है, इस पूरे प्रोसेस में आप लोग शामिल थे और या फिर बाद में सर, आपकी तरफ से उनको रिक्वेस्ट किया कि इस तरह के फैसले लेने से नुकसान हो सकता है?
नहीं, ये देखिए बहुत सारे पॉलिसीज़ जगह जगह होते हैं, बहुत सारी कंपनियाँ हैं सरकार की, बहुत सारे विभाग हैं, तो इसको सेंट्रलाइज्ड वे से तो निर्णय नहीं लिए जा सकते हैं।
जी। जी। जी।
विभाग अपने अपने निर्णय लेते हैं, लेकिन हमारी तरफ से एडवाइजरी ये रहती है कि जब भी जिन भी पॉलिसी चेंजेस का इम्पैक्ट मार्केट पे, कंपनियों पे होता है, उनको इवेलुएट करके ही, ध्यान से इवेलुएट करके ही डिसीजन लिए जाएं।
जी। तो सर, ये अब IRCTC के लिए कितनी बड़ी अच्छी खबर है या कितना उनके आप देखते हैं कि उनके उनके उनकी सेहत पे कितना अच्छा असर पड़ेगा?
नहीं, मेरी दृष्टि से रेलवे ने ये अब विड्रॉ करके सही निर्णय लिया है।
जी जी। और ऊपर ओवरऑल जो मार्केट जिस तरह से वोलेटाइल है, उस हिसाब से अगर देखें तो जो आप लोगों की तरफ से जो बार बार इंटरवेंशन होता है, खासतौर से DIPAM DIPAM डिपार्टमेंट की तरफ से, वो वो उस पॉलिसी के बारे में बताइए कि किस तरह से आप लोग इस तरह की सिचुएशंस को हैंडल करते हैं सर?
नहीं, हम तो जैसे सभी विभागों को हमने एडवाइजरीज जारी करते हैं, उसी तरह से हमने सीपीएसई को भी, जितने भी सेंट्रल हमारे पीएसयूज़ हैं, उनको भी हम एडवाइजरीज देते हैं कि मार्केट्स के वो कांटेक्ट में रहें, उनको सुनें, फीडबैक लें और विभिन्न प्रकार के जो उनके इंडिकेटर्स हैं उनको भी हम रिव्यू करते हैं कि उनका जो रिटर्न ऑन इक्विटी कैसा जा रहा है, उनका अर्निंग पर शेयर कैसा जा रहा है, उनका मार्केट कैप की क्या स्थिति है, उनकी प्रॉफिटेबिलिटी की क्या स्थिति है।
जी।
और तीसरा जो कंसिस्टेंट डिविडेंड पॉलिसी कि वो लगातार कंसिस्टेंटली डिविडेंड दें शेयर होल्डर्स को, इसके बारे में हमारे से हमारा हमेशा से मतलब स्टैंडिंग एडवाइजरी भी हैं और हम रिव्यू भी करते हैं।
जी।
और आपने देखा होगा कि पीएसयूज़ का डिविडेंड रिकॉर्ड बहुत अच्छा है।
जी। अ, सर, कुल मिला के जो IRCTC के जो अच्छे मार्केट अच्छा था, उस हिसाब से सरकार कुछ ओएफ से ओएफएस भी लाने का प्लान कर रही थी, तो उसके बारे में क्या प्लान है, किस तरह से IRCTC में?
नहीं, ये ओएफएस से कोई लिंक नहीं है। ये तो जनरल डिसीजन जो है, हम ये जो हमारे डिसीजंस हैं ये एक स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन के बेस पे नहीं है।
जी। जी जी।
जब हम कहते हैं कि कंसिस्टेंट डिविडेंड देना है तो सभी में देना है, एज अ पॉलिसी है।
जी जी जी।
और उसके लिए ये नहीं है कि हम यदि ओएफएस लाना चाह रहे हैं तो इसलिए हम डिविडेंड दिलवा दें, इस तरह से पॉलिसी नहीं होती है।
जी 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 जी। तो कुल मिलाकर एक कहें तो एक जो फ्लिप फ्लॉप हुआ पॉलिसी में, जो भी जिस वजह से भी, उससे अब कह सकते हैं कि फिर एक तरह से अच्छा हुआ, अंत भला तो सब भला टाइप।
देखिए, निर्णय इतने निर्णय बहुत लेवल पे बहुत से निर्णय होते रहते हैं और यदि कोई निर्णय में त्रुटि रहती है या निर्णय को रिव्यू करने की आवश्यकता रहती है तो गवर्नमेंट उसको बड़े तुरंत देखती है।
जी जी।
तो आपने ये भी देखा कि उस स्पीड से, जिस स्पीड से रेलवेज़ ने विड्रॉ किया, वो भी एक उदाहरण है कि मतलब मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ भी सजग है कि यदि उसका कोई इम्पैक्ट बहुत एडवर्स इम्पैक्ट उनको प्रतीत होता है तो वो उसको रिव्यू करने के पक्ष में भी हैं।
हम्म। जी जी।
तो ये भी एक उदाहरण के बात में आप ले सकते हैं कि क्योंकि परफेक्ट डिसीजन तो हर जगह नहीं होगा, नहीं तो डिसीजन मेकिंग ही रुक जाएगी।
जी जी बिल्कुल।
तो डिसीजंस भी होते हैं, लेकिन यदि ऐसी स्थिति आती है तो डिसीजंस में बदलाव भी होता है।
जी जी। ओवरऑल सर जो डाइवेस्टमेंट का जो चल रहा है ट्रैक या डाइवेस्टमेंट की जो कोशिश चल रही है, वो कब तक जो टारगेट है, क्या वो टारगेट पूरे होंगे या कुछ उसमें बदलाव भी होगा?
नहीं, डिसइन्वेस्टमेंट प्रक्रिया हमारी जारी है और उसी हिसाब से जो विभिन्न ट्रांजैक्शंस हैं जिसके बारे में मैंने पहले आपकी चैनल को भी बताया है, वो उन पे हमारा कार्य जारी है और हमें आशा है कि ये होगा और एल I C I P O के लिए हम लास्ट क्वार्टर के लिए पूरा प्रयत्न कर रहे हैं।
शुक्रिया CNBC आवाज़ करने के लिए।
Thank you.
तो डाइवेस्टमेंट सेक्रेटरी।
તો આ દીપમ સેક્રેટરી સાથે અમારા.